हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग मैं हूँ MJ अभी फ्रेंड्स मेरे यहाँ जो टेम्परेचर है वो 41 डिग्रीज़ के आसपास है और गर्मियाँ अभी धीरे धीरे करके बढ़ रही है। तो ये जो गर्मियों की सीज़न में एक बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम आपके प्लांट्स के ऊपर आपको देखने को मिल जाएगी, वो है लाइट ग्रीन लीव्स। जैसे कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, कुछ ऐसे ही आपके प्लांट के लीव्स लाइट ग्रीन कलर के हो सकते हैं। मे बी कोई भी प्लांट हो, आपके रोजेज हो या तो आपके अलमंडा हो, तो कोई भी दूसरा प्लांट हो या तो हाइबिस्कस हो, इसके ऊपर आपको ये जो प्रॉब्लम है ये अक्सर आपको देखने को मिल जाएगी, खास करके जब आपके यहाँ टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा हाई जा रहा हो। ये जो देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये मेरा एक वन ऑफ द हाइबिस्कस का प्लांट है। बाकी प्लांट से ये थोड़ा सा अलग इसलिए है क्योंकि ये जो प्लांट है इसके ऊपर लाइट ग्रीन कलर के लीव्स हो रहे हैं और बाद में फाइनली इसके लीव्स कुछ ये हिसाब से येलो होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये किस लिए होता है, उसका रीज़न क्या है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो फ्रेंड्स, क्लाइमेटिक चेंजेस हमारे यहाँ जैसे ही स्टार्ट होते हैं, क्लाइमेट जैसे ही गर्म होना स्टार्ट हो जाता है, प्लांट के अंदर कुछ ऐसे हार्मोनल चेंजेस आते हैं जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें आपके प्लांट के अंदर शुरू हो जाती है। लेकिन प्लांट को खुद ही ये सारी चीज़ों को मेंटेन करना होता है। उसके लिए प्लांट को ज़रूरी होगी सबसे पहले तो एक एसिडिक soil. अगर आपके प्लांट की soil जो pH, soil का pH जो रहता है वो 7.2, 7.3 या तो 7.5 के आसपास जाता है, तो बाद में आपके प्लांट के अंदर ये प्रॉब्लम प्लांट खुद सॉल्व नहीं करेगा। दूसरी चीज़ फ्रेंड्स, अगर आप माइक्रोन्यूट्रिएंट का स्प्रे नहीं करते हो, देखिए फ्रेंड्स, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स मैंने आपको पिछली वीडियोस में भी बताया है कि फुल समर्स में भी हमें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कंटिन्यू स्प्रे करते रहना है। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का स्प्रे अगर बीच-बीच में अगर आप रोक दोगे, बंद कर दोगे, तो भी आपके प्लांट के ऊपर ये इश्यू आ सकता है। लेकिन अगर आप माइक्रोन्यूट्रिएंट का स्प्रे करते भी हो, अगर फ्रेंड्स आपने सारी चीज़ें की है लेकिन फिर भी आपके प्लांट के ऊपर ये इश्यू आ रहा है, तो बाद में आपके प्लांट के अंदर आप पानी ज़्यादा दे रहे हो, इसीलिए आपके प्लांट के अंदर ये चीज़ हो रही है। और ये चीज़ मेरे प्लांट के अंदर भी है। एक्चुअली फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है वो इसलिए ऐसा है क्योंकि मैंने इसके अंदर लो वाटरिंग की है। देखिए, दो चांसेस होते हैं, या तो आप पानी बहुत ही ज़्यादा देते हो या तो पानी लो देते हो। लो वाटरिंग किसे कहते हैं समर सीजन में? लो वाटरिंग उसे कहते हैं अगर आप सुबह पानी देते हो तो दोपहर के दो बजे तीन बजे के आसपास अगर आप अपने प्लांट की मिट्टी को चेक करोगे, अगर प्लांट की मिट्टी ड्राई लगेगी तो बाद में वो लो वाटरिंग है और यही चीज़ मेरे प्लांट में हुई है।
अब मैं आपको ज़्यादा वाटरिंग के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले तो फ्रेंड्स समर सीज़न में हमें बहुत ही अच्छी तरह पानी देना है, भर के पानी देना है हमारे सारे PLANTS के अंदर। जब भी आप अपने प्लांट के अंदर पूरा भर भर के पानी देते हो, सुबह देते हो और अगर शाम को पाँच छः बजे फिर से वाटरिंग करते हो, तो ऐसे में क्या होता है कि जो भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो soil से बाहर निकल जाते हैं। क्योंकि सबसे पहले तो फ्रेंड्स हमारी प्लांट की soil एक वेल ड्रेन्ड soil होती है। वेल ड्रेन्ड soil का एक बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज ये रहता है कि soil के अंदर से जितने भी न्यूट्रिशंस रहते हैं वो बाहर निकल जाते हैं। जितना ज़्यादा ज़्यादा पानी दोगे तो न्यूट्रिशंस भी उतने ज़्यादा बाहर निकलते जाएंगे। इसीलिए मैंने हमेशा आपको बोला है कि समर सीजन में भी प्लांट को न्यूट्रिशंस कंटिन्यू रखिए। प्लांट को ऑर्गेनिकली आप अपने प्लांट को ट्रीट करिए, काउडंग लिक्विड वगैरह डालिए, कॉम्पोस्ट डालिए, इससे प्लांट को न्यूट्रिशंस हमेशा मिलते रहेंगे, प्लांट के अंदर के माइक्रोब्स हमेशा मेंटेन रहेंगे। ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल करिए, ह्यूमिक एसिड भी बहुत ही अच्छी चीज़ है जो आपके प्लांट के अंदर के माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मेंटेन करेगा और यही माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आपके प्लांट को न्यूट्रिशंस देने में हेल्प करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं जो रीजंस है जो मैंने आपको बता दी, ये आपके प्लांट के ऊपर क्यों होता है। अब ये जो बेसिकली जो न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी आपके प्लांट के ऊपर क्रिएट होती है वो न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी होती है बेसिकली आयरन, जिंक और मैंगनीज। उसके लिए फ्रेंड्स अलग फर्टिलाइजर्स मिलते हैं, जैसे कि मैं, मैं यूज़ करता हूँ मैंगनीज भी मेरे पास से, मेरे पास अलग से है, जिंक भी मेरे पास से अलग से है और IRON FERTILIZER भी मेरे पास अलग से है। अब बहुत सारे लोग ये बोलेंगे सर आप तो खर्चा करा रहे हो फिर से, तो उसके लिए फ्रेंड्स अगर आपको ये एक्सपेंस नहीं करने हैं तो आपको माइक्रो न्यूट्रिएंट रेगुलरली स्प्रे करना होगा। माइक्रो न्यूट्रिएंट का स्प्रे आप हफ्ते में दो बार कर लीजिए अगर आपके प्लांट के अंदर कुछ ऐसे न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी क्रिएट हो रही है। माइक्रो न्यूट्रिएंट के साथ आपको अपने प्लांट के ऊपर IRON FERTILIZER का भी स्प्रे करना होगा। ये दो फर्टिलाइज़र बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो माइक्रो न्यूट्रिएंट स्प्रे करना है, माइक्रो न्यूट्रिएंट के साथ आप IRON FERTILIZER मिक्स कर सकते हैं। एक ग्राम माइक्रो न्यूट्रिएंट ले लिया, एक ग्राम चिलेटेड IRON FERTILIZER ले लिया, दोनों को मिक्स करके फ्रेंड्स आप स्प्रे करिए। मिट्टी के अंदर नहीं डालना है, ये चीज़ भी आप नोट कर लीजिए। मिट्टी के अंदर डालोगे तो वो मिट्टी के अंदर ही रह जाएगा, प्लांट को नहीं मिलेगा, क्योंकि जैसे कि मैंने पहला पॉइंट आपको बताया था soil pH, अगर आपके प्लांट की soil pH 7.2 के आसपास होगी तो रातों रात वो चेंज होके एसिडिक नहीं हो जाएगी। भले ही आप vinegar वाला लिक्विड डालोगे या तो कुछ भी करोगे, वो टेम्पररी बेसिस पे एसिडिक रहेगी, फिर से वो अल्कलाइन बेस पे आ जाएगी। तो इसीलिए मिट्टी के अंदर आपको नहीं डालना है। आपको अगर इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए तो हमेशा स्प्रे करिए माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का, IRON FERTILIZER का स्प्रे करिए। ये दो फर्टिलाइज़र तो कंपलसरी है ही, लेकिन फ्रेंड्स ये गर्मियों की सीज़न में एप्सम सॉल्ट भी आपके प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अब यहाँ पे फ्रेंड्स बेसिकली मैंने एप्सम सॉल्ट का नाम इसलिए दिया क्योंकि एप्सम सॉल्ट आपके प्लांट के अंदर का फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को परफॉर्म करने में बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है। ये जो न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी क्रिएट होती है, वो अगर आपके प्लांट के अंदर बहुत ही ज़्यादा फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस चल रहा है, फास्ट चल रहा है, गर्मियाँ ज़्यादा है, अगर आपने प्लांट को बाहर सनलाइट में रखा हुआ है तो बाद में होता ये है कि प्लांट को सनलाइट ज़्यादा मिलेगी, प्लांट फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस बहुत फास्ट करना स्टार्ट कर लेगा। अब प्लांट को क्लोरोफिल पिगमेंट बनाने के लिए मैंगनीज़ की ज़रूरत होती है, मैग्नीशियम की ज़रूरत होती है, आयरन की ज़रूरत होती है और जिंक की ज़रूरत होती है। तो ये बेसिकली माइक्रोन्यूट्रिएंट्स प्लांट की ज़रूरत होती है जब प्लांट को अबंडेंट में सनलाइट मिलती है। और इनमें से कोई भी एक न्यूट्रिशंस प्लांट को कम ज़्यादा मिल गया तो बाद में प्लांट के ऊपर आपको ऐसे माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी देखने को मिल जाएगी। तो इसीलिए आपको करना ये है कि माइक्रोन्यूट्रिएंट का स्प्रे कर लीजिए, हफ्ते में दो बार करिए, प्लस IRON FERTILIZER का स्प्रे करिए, प्लस एप्सम सॉल्ट का स्प्रे करिए। मैं आपको अलग से जिंक फर्टिलाइज़र वगैरह सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि जिंक और मैंगनीज ऐसे न्यूट्रिएंट है जो प्लांट को बहुत ही कम क्वांटिटी में चाहिए और ऑलरेडी प्लांट की मिट्टी के अंदर वो मौजूद होते हैं। तो यहाँ पे आपको करना ये है, एक दूसरी चीज़ आपको फॉलो करनी है कि प्लांट के अंदर एसिडिक वाटर का एप्लीकेशन करना। ये मैंने आपको पिछली वीडियोस में भी बहुत ही ज़्यादा फोर्सफुली बताया था कि एसिडिक वाटर प्लांट के लिए समर सीज़न में ज़रूरी है। देखिए, ये जो न्यूट्रिएंट है जिंक और बाद में मैंगनीज़, ये न्यूट्रिएंट एक्चुअली 6.5 के आसपास के अगर आपके प्लांट की सॉइल की पीएच रहेगी तो ऐसे में प्लांट इजीली वो न्यूट्रिशंस एब्जॉर्ब कर लेगा। और जिंक, मैंगनीज़, ये जो छोटे-छोटे न्यूट्रिएंट होते हैं वो ऑलरेडी आपके प्लांट की मिट्टी के अंदर मौजूद होते हैं पहले से ही। बस प्लांट को एक परफेक्ट पीएच चाहिए जिसकी वजह से वो एब्जॉर्ब कर सके उसको। तो वही पीएच आपको मेंटेन करने की कोशिश करनी है। 6.5 टू 7 के आसपास अगर आप अपने प्लांट को जो वाटरिंग देते हो, वाटरिंग का जो पीएच रहता है 6.5 टू 7 के आसपास रहेगा, तो अपने आप ही प्लांट वो न्यूट्रिशंस धीरे-धीरे अपने अंदर लेता रहेगा और आपके प्लांट के अंदर ये जिंक और मैंगनीज़ की न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी क्रिएट नहीं होगी। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिली, मिली होगी और नॉलेज भी मिला होगा। फिर भी अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ तो आप प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए और आप मुझे TELEGRAM GROUP में मैसेज करिए। मैं कमेंट सेक्शन में अभी रिप्लाई ज़्यादा नहीं दे पाता क्योंकि अभी थोड़ा सा इश्यू चल रहा है। इश्यू में भी मेरे बिज़नेस वगैरह में बहुत ही ज़्यादा मैं टाइम निकाल रहा हूँ, टाइम में थोड़ी सी कमी है अभी, तो इसीलिए फ्रेंड्स मैं रिप्लाई ज़्यादा नहीं दे पाता, लेकिन इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स और हैप्पी गार्डनिंग।